सो हेलो मेरे भाई लोग, welcome back to my YouTube channel RVS anime Hindi. अभी यार देखो, जैसे कि तुम सब थंबनेल और टाइटल देखा है, आज हम लोग बात करेंगे whatifzoroandsanjihavedevilfruitpower। अब देखो, इस टाइप का वीडियोस मैंने आज से पहले कभी नहीं बनाया। अब देखो, जिस तरह से मार्वल ने what if series start किया था, वैसे ही ये भी one piece को लेकर के what if series होगा। और यहाँ पर हम लोग कुछ अजीबो गरीब सवालों के जवाब खोजेंगे, जैसे कि आज के वीडियो का टॉपिक है, क्या हो अगर Zoro और Sanji के पास डेविल फ्रूट पावर हो। इससे पहले क्या तुमने कभी इस बारे में सोचा था? मुझे जहां तक लगता है बहुत सारे लोगों ने सोचा होगा, लेकिन फिर दिमाग में आता होगा ओडा की मर्जी है यार, वो डेविल फ्रूट पावर नहीं देना चाहते तो नहीं देना चाहते। अब हाँ देखो, इस टॉपिक के बारे में आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले जो है मैं एक अपडेट देना चाहता हूं, जो हम सबने मांगा चैप्टर में रीड किया ना Zoro की बाउंटी को लेकर के, जो कि था 1 बिलियन 100 मिलियन बेरीज, वो एक्चुअली गलत था। एक्चुअली में ये प्रिंट मिस्टेक था और अभी के टाइम पे जो एक्चुअल बाउंटी Zoro का होने वाला है वो होने वाला है 1.111 बिलियन बेरीज। अब यार अगर तुम मेरे से पूछो कि इसका पता मुझे कैसे चला, तो one piece का जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है वहां पर उन लोगों ने ये डाला था। हाँ तो चलो यार आज की मेन मुद्दे पे आते हैं। अब देखो, Zoro और Sanji दोनों एक दूसरे के राइवल है और ये दोनों एक दूसरे से काफी ज्यादा अलग है, चाहे वो फाइटिंग के मामले में हो या फिर हरकतों के मामले में हो। एक है अपना सख्त लौंडा, दूसरा है लौंडियाबाज लौंडा। तो वहीं एक जो अपने हाथों का ज्यादा यूज करता है फाइट के टाइम पे स्वॉर्ड चलाने के लिए, तो दूसरी तरफ Sanji अपने पैरों का इस्तेमाल करता है और इसके पैर भाई काफी ज्यादा स्ट्रांग है। खैर देखो, ओडा ने Zoro को काफी ज्यादा पावर अप दिया है और Zoro काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर है, तो वहीं ओडा ने Sanji को भी कोई कसर नहीं छोड़ा है, उसको भी पावर अप देने में, चाहे वो साइबॉर्ग वाला पावर हो या फिर जो डबल जिम्बल यूज करता है वो फायर वाला पावर हो या फिर हाकी ही क्यों ना हो। अभी तक इसके पास कॉन्करर हाकी है कि नहीं ये बात का नहीं पता, पर क्या ऐसा हो सकता है कि ओडा फ्यूचर में Zoro और Sanji को डेविल फ्रूट पावर दे? अब देखो, ये सवाल ना नया नहीं है, ओडा से इसके बारे में एक बार इंटरव्यू में पूछा जा चुका है, लेकिन मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है कि कब पूछा गया था, कौन से एसबीएस में पूछा गया था, पर इसका जवाब जो है ओडा ने दिया। उन्होंने बोला कि उनका कोई इरादा नहीं है Zoro और Sanji को कोई डेविल फ्रूट पावर देने का, लेकिन फिर भी कभी भी अगर उनका मूड बनता है कि चलो इनको डेविल फ्रूट पावर देते हैं, तो वो इन्हें कौन कौन से डेविल फ्रूट पावर देंगे ये उन्होंने बताया है। अब देखो, Zoro को लेकर के उन्होंने कहा कि वो Zoro को कोई डेविल फ्रूट पावर नहीं देंगे, अगर देने का मन भी आता है तो वो Zoro को डेविल फ्रूट खिलाने के बजाय उसके स्वॉर्ड्स को डेविल फ्रूट पावर देना ज्यादा प्रीफर करेंगे। और खासकर तो काइडो का जो फिश फिश फ्रूट है वो पावर उसके किसी एक स्वॉर्ड में देना चाहेंगे। भाई इमेजिन करो, Zoro Kaido का डेविल फ्रूट अपने स्वॉर्ड को खिलाए और उसका जो स्वॉर्ड है वो ड्रैगन बन रहा है। वैसे उसका हाइब्रिड फॉर्म कैसा होगा? अब तुम बोलोगे ये कैसे पॉसिबल है, तो हमने पहले भी देख रखा है कि जो one piece में स्वॉर्ड्स हैं या फिर दूसरा कोई भी ऑब्जेक्ट है, वो लोग भी डेविल फ्रूट को खा सकते हैं। अब वो कैसे खा सकते हैं वो नहीं पता, लेकिन ये पहले भी हो चुका है, चाहे वो एल्बास्टा आर्क हो या फिर एनिस लॉबी वाला हो। अब हाँ, यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि नॉन लिविंग थिंग्स जो है वो सिर्फ जोआन डेविल फ्रूट ही खा सकते होंगे, because अभी तक जितने भी हमने वेपन्स को देखा है, चाहे एल्बास्टा आर्क में उस बंदूक ने या फिर जो भी कह लो वो कुत्ता वाला डेविल फ्रूट खाया था, और एनिस लॉबी में उस स्वॉर्ड ने हाथी वाला डेविल फ्रूट खाया था, और दोनों ही जोआन थे। साथ ही साथ ओडा ने Zoro के स्वॉर्ड को काइडो का डेविल फ्रूट खिलाने का बात किया, तो हो सकता है कि जो वेपन्स होते हैं इनको तुम जोआन डेविल फ्रूट ही खिला सकते होगे। और इसका शायद मेन रीजन ये निकल के आता होगा कि जोआन डेविल फ्रूट में खुद के सोचने की क्षमता होती है, उनकी खुद की इच्छा शक्ति होती है। बट हाँ यार, मैं भी Zoro को देखना चाहूंगा कि वो कोई डेविल फ्रूट अपने स्वॉर्ड को खिलाए और वो जो उसका स्वॉर्ड है वो डेविल फ्रूट वाला पावर यूज करे, देखने में मजा आएगा, लेकिन ऐसा होगा नहीं। अब बात करते हैं सांजी की। तो देखो सांजी जो है वो कौन कौन सी पावर रखता है, वो आसमान में उड़ सकता है मून वॉक के जरिए, जो कि सीपी नाइन का एक टेक्निक है। साथ ही साथ उसका जो साइबॉर्ग वाला सूट था जिसको उसने डिस्ट्रॉय कर दिया, वो डिस्ट्रॉय करने के बाद वो और ज्यादा स्ट्रांग हो गया और उसने क्वीन को फुटबॉल बना दिया। मतलब हम सांजी को एक तरह से देखें तो सांजी आसमान में उड़ सकता है, जमीन में भी काफी ज्यादा स्ट्रांग है। बट ओडा ने इसको कौन से पावर देने की बात कही है पता है? सीनियर पिंक का वो स्विम स्विम फ्रूट। अब मुझे जब ये बात पता चली ना, मैं ये सोच रहा था अगर सांजी ये डेविल फ्रूट खा लेता है तो उसको क्या क्या एडवांटेज होगा। देखो सांजी आसमान में तो उड़ के लड़ सकता ही है, साथ ही साथ जमीन में भी काफी ज्यादा स्ट्रांग है भाई। अब वो पानी की तरह मतलब जमीन में तैर सकता है। अब सांजी अगर ये वाला पावर मिल जाता है तो वो क्या करेगा, किसी के बाथ हाउस में झांकने का काम, क्योंकि वो तो जमीन से तैरते हुए कहीं भी अंदर घुस जाएगा। खैर देखो मुझे इसको लेकर के ज्यादा बात नहीं करना अब, क्योंकि बहुत ज्यादा खुरापाती आइडियाज आने लग जाते हैं। अब तुम सबका क्या मानना है इसको लेकर के, और कौन से डेविल फ्रूट तुम सब खिलाना चाहोगे इन दो कैरेक्टर्स को लेकर के, कमेंट बॉक्स में राय दे सकते हो। और अगर हाँ वीडियो पसंद आए तो लाइक मारो, और क्या तुम्हें ये बात पहले पता था ये भी कमेंट बॉक्स में बताओ मुझे। साथ ही साथ अगर तुम चैनल पर नए आ गए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑन कर देना, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा और मैं ऐसी वीडियोस बनाता रहूंगा। और तुम सबका क्या कहना what if series के बारे में, और कुछ और सवाल है तो पूछो बेझिझक। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।